हांजी नमस्कार अभी अभी की बड़ी जानकारी आ रही है महराश्टर पोलिटिक्स के बीच अब एक बड़ी अपडेट एंसेपी की लड़ाई चुनाव आयोग तक पहुंच गई है जैसा कि सिर्षेना में देखने को मिला था वैसा ही सेम अब एंसेपी में हो गया हो रजीत पवार ने अपना समर्थक विधायक और सांसदों के 40 से अधिक हलफ नामें दाखिल की है इसमें दोस्तों सर्द पवार गोटने भी चुनाव आयोग में कैबी 8 दाखिल कर कहा था कि किसी भी फैंसले पर पहुंचने से पहले उनका पक्स सुना जाना जाहिए वहीं अब दोस्तों चुनाव आयोग दोनों धड़ पहुंच चुके हैं और दस्तावे जमा करवा दिये गए हैं एक और NCP अजीत पवार नहीं NCP पार्टी पर दावा ठोब दिया है और चुनाव चीहन पर भी दावा ठोब दिया है